Hello everyone, welcome to my channel. I hope you are all doing well. If you are new to this channel, then do subscribe it to get all the notifications of my videos. I'll try my level best to give you all the information through my videos, so please stay connected with it. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं novel The Murder of Roger Ackroyd written by Agatha Christie. इस वीडियो के एक्सप्लेनेशन में हम जानेंगे AgathaChristie के बारे में, जो कि हमारी नॉवेलिस्ट हैं, जो कि ऑथर हैं, जिन्होंने इस novel को लिखा है The Murder of Roger Ackroyd। AgathaChristie के बारे में हम जानेंगे, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू दी ऑथर, और फिर उसके बाद हम जानेंगे इंट्रोडक्शन टू दी novel, यानी novel के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए, ठीक है। तो हम पहले जानेंगे AgathaChristie के बारे में। तो AgathaChristie was a prolific writer who wrote 60 novels. अब ये जो AgathaChristie हैं ये एक प्रोलिफिक राइटर हैं, यानी जो भी इनकी राइटिंग्स हैं वो बहुत अच्छी हैं और इन्होंने 66 नॉवेल्स लिखे हैं, ठीक है। 3 non fiction works, 14 collections of short stories and 19 plays in her life time. अब इन्होंने क्या किया है, 3 नॉन फिक्शन वर्क्स, ठीक है, उसके अलावा इन्होंने 14 कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज़, यानी 14 कलेक्शन है जिसमें इनकी शॉर्ट स्टोरीज़ हैं, और 19 play in her life time, यानी इनकी पूरी ज़िंदगी में इन्होंने 19 प्लेज लिखे हैं, ठीक है, नाटक कह सकते हैं हम। अगला है हमारा she is the world's best selling author of all times. मतलब इनकी जो कहानियाँ हैं वो बहुत अच्छी हैं, बहुत फेमस है और बिकती भी हैं पूरे वर्ल्ड में, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, her fictional detectives Hercule Poirot and Miss Marple are two of the most popular and beloved in the detective fiction genre. अब सबसे मेन चीज़ जो आपको यहाँ पे पता चली कि जो AgathaChristie हैं ये क्या लिखती हैं, ये हमेशा डिटेक्टिव फिक्शन ही लिखते हैं, यानी इनकी जो भी कहानियाँ हैं, जो भी नॉवेल्स हैं, इनमें सबसे ज़्यादा ये इन्हीं कहानियों पे लिखते हैं। उसमें जासूसी की ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होती है, जो भी डिटेक्टिव होते हैं उसकी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होती है, इनकी कहानी सारी इसी से रिलेटेड है, यानी डिटेक्टिव से रिलेटेड है, एस्पियोनाज से रिलेटेड है। तो इसमें जो भी ये जो भी novel लिखती हैं, जो भी कहानी लिखती हैं, उसमें हरक्यूल पायरेट और मिस मार्पल ये दोनों कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं और ये दोनों बहुत ही ज़्यादा फेमस कैरेक्टर्स हैं इनके novel में। कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके की भी कहानी लिखती हैं जिसमें डिटेक्टिव और एस्पियोनाज इन्वॉल्व है, तो उसमें इनकी कहानी में जो भी रोल प्ले करता है डिटेक्टिव का, वो हमेशा हरक्यूल पायरेट ही रहते हैं, और दूसरा जो कैरेक्टर हमारा मिस मार्पल, ये दोनों हमेशा ही रहते हैं इनकी कहानियों में, इनकी novel में, जो भी ये लिखती हैं उसमें।
Her first book the mysterious affair at Styles 1920 introduced to the dandy and eccentric Hercule Poirot to the world. इनकी लिखी गई पहली बुक जिसका नाम था the mysterious affair at Styles, जो कि इन्होंने 1920 में लिखा था, और इसी बुक के थ्रू जो कैरेक्टर्स है हरक्यूल पायरेट और डैंडी, ये दोनों पूरे वर्ल्ड से इंट्रोड्यूस्ड कराए गए थे, यानी इनकी बुक में ये दोनों भी कैरेक्टर शामिल थे। And she was born in Torquay, United Kingdom on 15 September 1980। अब इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? टॉर्के में, जो कि यूनाइटेड किंगडम में है। कब? 15 सितंबर 1980 को। And she died in Winterbrook UK on twelfth January 1976। और इनका, इनकी डेथ कब हो गई थी? 12 जनवरी 1976 को, at the age of 85 because of natural causes. और तब ये 85 ईयर्स की हो चुकी थी और इनकी डेथ किस तरीके से हुई थी? नेचुरल कॉजेज़ की वजह से हुई थी, ठीक है। AgathaChristie known as the queen of crime. अब ये जो है ये क्वीन ऑफ क्राइम के नाम से जानी जाती है। क्यों? क्योंकि ये जो भी novel लिखती हैं, जो भी इनकी राइटिंग्स हैं, उन सब में इनके इस तरीके की ही कहानी है जो कि जिसमें बहुत सारे क्राइम हैं और फिर एक डिटेक्टिव आता है जो कि हर चीज़ को सॉल्व करने की कोशिश करता है। तो ये जो भी लिखती हैं इनके सारे राइटिंग्स इसी तरीके हैं के हैं, इसलिए इनको क्वीन ऑफ क्राइम के नाम से जाना जाता है। One of the most successful crime novelist and playwright of twentieth century. अब ये बहुत ही ज़्यादा मतलब सक्सेसफुल क्राइम नॉवेलिस्ट हैं, यानी जो भी novel लिखती हैं उसमें बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने कहानियों को फ्रेम किया होता है और प्ले राइट भी हैं। ट्वेंटिएथ सेंचुरी की ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल क्राइम नॉवेलिस्ट रहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। Her shyness led her to literary world. अब ये बहुत ज़्यादा शर्मीली टाइप की थी और इसी चीज़ ने इनको लिटरेरी वर्ल्ड में लेके आया। किस तरीके से? क्योंकि ये शाय थी तो बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं करती थी और जो भी इनकी चीज़ें थी, मतलब जो भी वो बोलना चाहती थी, उनको वो राइटिंग के थ्रू एक्सप्रेस कर देती थी, यानी लिख के एक्सप्रेस कर देती थी। तो इस तरीके से इनकी शाइनेस कहाँ लेके आ गई इनको? एक लिटरेरी वर्ल्ड में। She conjured up detective fictions, including the world famous detective Hercule Poirot, in 33 of her novels and Miss Marple. अब AgathaChristie ने जो भी अपने नॉवेल्स लिखे हैं उसमें 33 नॉवेल्स में इन्होंने हरक्यूल पायरेट और मिस मार्पल के इन्वॉल्वमेंट को रखा है, मतलब इन दोनों को भी इंक्लूड किया हुआ है जो कि पूरे वर्ल्ड फेमस हैं। Over more than 30 of her murder mystery novels have been made into motion pictures. अब इनकी लिखी गई कई सारी नॉवेल्स में से 30 से ज़्यादा मर्डर मिस्ट्री जो नॉवेल्स हैं उन पे मूवीज़ भी बन चुकी हैं। Her Autobiography was published posthumously in 1977 और इनकी जो ऑटोबायोग्राफी थी वो उनकी डेथ के बाद लिखी गई। यहाँ पे जो वर्ड है पोस्ट ह्यूमसली, इसका यही मतलब है कि उनकी डेथ हो गई और फिर उसके बाद उनकी ऑटोबायोग्राफी लिखी गई कब? 1977 में। Her writings and its style is different from any other author. और उनका जो लिखने का स्टाइल था वो बाकी ऑथर से, बाकी जो लेखक थे उन सबसे बहुत ज़्यादा अलग है और बहुत इम्प्रेसिव है। She was well known for not speaking much in public but expressed her opinions on writing. ये सबसे ज़्यादा इसी खूबी के लिए जानी जाती हैं कि वो बहुत ज़्यादा किसी से बातचीत नहीं करती थी, उनकी बातचीत किसी से नहीं थी बहुत ज़्यादा, लेकिन वो जो भी कुछ लिखती थी, जो भी अपने ओपिनियंस को रखना चाहती थी, अपने दिल की बात को रखना चाहती थी, वो उन सबको लिख के ही एक्सप्रेस करती थी, लिख के ही बताती थी। यहाँ तक तो था हमारा नॉवेलिस्ट के बारे में, यानी AgathaChristie के बारे में, जो कि हम अच्छी तरीके से जान चुके हैं उनकी क्वालिटीज़ को कि किस तरीके से वो बहुत ज़्यादा शाय थी। और जो भी इनकी राइटिंग्स हैं, नॉवल वगैरह हैं, प्ले राइट्स हैं, ये सारे किसके बारे में हैं? ज़्यादातर मोस्टली इनके डिटेक्टिव के बारे में ही है, सारे इनके डिटेक्टिव फिक्शंस ही हैं मोस्टली। और इन्होंने सब में इन दो का जिक्र ज़रूर किया है। कौन दो? एक हरक्यूल पायरेट और दूसरा मिस मार्पल। चलिए यहाँ तक तो सबको क्लियर है कि अभी तक हमने AgathaChristie के बारे में अच्छे से जान लिया। अब हम आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं नॉवल के बारे में। The Murder of Roger Ackroyd, this is a detective fiction, यानी एक डिटेक्टिव फिक्शन है। इसमें भी इसी तरीके की चीज़ें होंगी, इसमें भी जासूसी ही होने वाली है, ठीक है। The Murder of Roger Ackroyd में जिस तरीके से हम नाम को ही देख सकते हैं, तो इसके नाम से हमें पता चल रहा है यहाँ पे एक मर्डर हुआ है और फिर उसके बारे में हम जानेंगे और उसके बारे में ही यहाँ पे डिटेक्टिव जो है वो पता लगाएँगे। Okay, so this novel first published in UK by William Collins in June 1926 and US by Dodd on 19th of the same month. ये जो नॉवल है ये पहली बार पब्लिश हुई थी यूके में विलियम कॉलिंस के द्वारा, कब? 1926 जून में। और दूसरी बार यूएस में हुई थी किसके द्वारा? डॉड के द्वारा on nineteen of the same month, यानी 19 जून को ही हुई थी। पहली बार हुई थी यूके में और फिर उसके बाद यूएस में हुई थी। यूके में विलियम कॉलिंस के द्वारा और यूएस में डॉड के थ्रू ये पब्लिश हुई थी। It is Agatha Christie one of the best known and most controversial novel. अब ये AgathaChristie का बहुत जाना माना नॉवल है और बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल भी है, यानी बहुत ज़्यादा वाद विवाद भी है इस नॉवल में। It is set in the fictional village of Kings Abbot in England. और एक कहाँ पे सेट किया गया है इसकी प्लॉटिंग, ये जो नॉवल है ये एक फिक्शनल विलेज है, यानी नकली, हमने अपने आप से ही यहाँ पे नाम दे दिया किसी भी विलेज का, ठीक है, ये रियल में एग्जिस्ट नहीं करता है। क्या नाम है उस गांव का? किंग्स एबॉट। और कहाँ पे है ये? इंग्लैंड में है, ठीक है।
अब ये जगह सच में इंग्लैंड में नहीं है, हम सिर्फ ऐसे ही, क्योंकि ये फिक्शनल विलेज है तो ऐसे ही हमने नाम दे दिया कि इंग्लैंड में है। क्या नाम है? किंग्स एबॉट, ठीक है। Narrated by doctor James Sheppard who becomes Poirot's assistant. और ये जो पूरी novel है हमें कौन सुना रहा है? नैरेटेड बाय जेम्स शेपर्ड, जो डॉक्टर जेम्स शेपर्ड है इसमें एक कैरेक्टर, वही हमें, वही है इसके नैरेटर, ठीक है। अभी हमें यही सुनाने वाले हैं पूरी कहानी, जो कि हरक्यूल पायरेट के असिस्टेंट भी हैं। Story begins with the death of Mrs Ferrars, a wealthy widow who is rumoured to have murdered her husband. अब ये जब novel शुरू होता है तो इसकी शुरुआत में ही यहाँ पे डेथ हो जाती है मिसेस फरार्स की, जो कि एक बहुत ज़्यादा वेल्दी विडो हैं, यानी उनके हस्बैंड नहीं है और वो बहुत ही अमीर औरत हैं, जो कि सब कहते हैं, जो कि रूमर है, अफवाह फैली हुई है कि जिसने अपने हस्बैंड को मार दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहानी शुरू होती है मिसेस फरार्स के डेथ के साथ ही। Her death is initially believed to be an accident until Roger Ackroyd, a widower expected to marry Mrs. Ferrars, reveals shortly after this he is found murdered. अब देखो यहाँ पे जो मिसेस फरार्स है जिनकी डेथ हो गई हमारे novel के स्टार्टिंग में ही, अब इनकी जो डेथ है वो सब लोग कहते हैं कि ये एक ऐसे एक एक्सीडेंट है, एक नेचुरल डेथ है, ये इसमें कोई साजिश नहीं की गई है। लेकिन ये सिर्फ तब तक ही लोगों को लगता है जब तक कि रोजर एक्रॉयड खुद से नहीं बता देते कि उनकी जो मर्डर हुआ था वो किस तरीके से मर्डर हुआ था, और जैसे ही वो बता देते हैं तो उसके बाद ही इनका भी मर्डर हो जाता है। रोजर एक्रॉयड जो कि एक विडोअर हैं, यानी उनकी भी कोई वाइफ नहीं है और ये उनसे शादी करने वाले थे मिसेस फरार से, जिनकी स्टार्टिंग में ही डेथ हो गई, ठीक है। तो इनकी कुछ बातचीत हुई होगी उसके साथ, इसलिए इनको पता है रोजर एक्रॉयड को कि उनका जो मर्डर है उसके पीछे क्या-क्या कारण थे। इसको हम पूरा डीपली नहीं जानेंगे, हम सिर्फ ऐसे ही देखते हैं, डीपली हम बाद में करेंगे, ठीक है। To solve this murder mystery, Christie has used two modes of gathering information. One is Poirot's use of ratiocination, other is to gossiping practiced by almost of the inhabitants of King's Abbot. अब इस मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए AgathaChristie जो है वो दो मोड्स को यूज़ करती हैं। इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए दो मोड्स को यूज़ करती हैं। कौन-कौन से? एक तो हरक्यूल पायरेट का जो यूज़ ऑफ रेसोसिनेशन है उसका, यानी जो रेसोसिनेशन का मतलब होता है विचार करना, कि जिस तरीके से हरक्यूल पायरेट जो है वो अपना दिमाग लगा के किस तरीके से एक एक चीज़ को इकट्ठा कर रहे हैं, सबूत को इकट्ठा कर रहे हैं। और दूसरा क्या है, जो गॉसिप करते हैं विलेज में रहने वाले इनहेबिटेंट्स, उनकी बातों से कुछ कुछ बातों को समझना धीरे धीरे कि क्या चीज़ सही है, क्या बात गलत है, कौन सी चीज़ अफवाह है, तो उसके हिसाब से ये इन्फॉर्मेशन को गैदर करते हैं। तो यहाँ पे दो मोड हो गए, कौन कौन से, एक तो रिसोसिनेशन यानी जो हरक्यूल पायरेट सोचते हैं अपने दिमाग से, और दूसरा जो लोग बातें बनाते हैं आसपास में रहने वाले, उनसे ये सारी इन्फॉर्मेशन को गैदर करते हैं। It was adapted as a 103 minute drama transmitted in UK in 2000. अब ये जो इनकी novel है, इस novel पे एक ड्रामा भी क्रिएट किया गया है जो कि 103 मिनट का है। कहाँ पे? यूके में इन 2000 यानी 2000 जब साल चल रहा था तब वहाँ पे एक मूवी बनी थी, ठीक है। और किस पे? इसी कहानी पे, the murder of Roger Ackroyd, इसी novel पे। It is supreme ultimate detective novel, यानी इसमें जो जासूसी हुई है वो बहुत हाई लेवल पे हुई है, ठीक है। यानी बहुत अच्छी तरीके से मिस्ट्री को सॉल्व किया है, जो भी मर्डर मिस्ट्री है अच्छी तरीके से सॉल्व किया है। किसके थ्रू? हरक्यूल पायरेट के थ्रू, जो कि डिटेक्टिव हैं। तो यहाँ तक तो था हमारा novel के बारे में सारा इंट्रोडक्शन टू novel. अब हम चलते हैं हमारे maincharacters की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पे हम maincharacter को डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट है हमारा हरक्यूल पायरेट, जिसके बारे में अभी हम इतना जान रहे हैं कि बहुत अच्छे डिटेक्टिव हैं। चलिए देखते हैं। Famous Belgium detective retire to King's Abbot to grow vegetable marrows, कि ये एक फेमस बेल्जियम डिटेक्टिव हैं लेकिन अब ये रिटायर्ड हो चुके हैं और क्या करते हैं, किंग एबॉट में एक विलेज है, वहाँ पे अब वो खेती करते हैं, यानी वेजिटेबल्स को उगाते हैं। तो सिंपल सी बात है कि कोई इंसान पहले अगर जासूस था, डिटेक्टिव था और अब वो इतना नॉर्मल काम कर रहा है तो उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा बोरिंग हो जाएगी। तो यहाँ पे जो हरक्यूल पायरेट है, इनकी लाइफ भी थोड़ी सी बोरिंग चल रही है, अपनी लाइफ को लेके थोड़े से डिस्ट्रेस्ड रहते हैं। The dandy little detective with the egg shaped head, an immense moustache and a pair of intelligent watchful eyes. अब यहाँ पे जो हमारे डैंडी लिटिल डिटेक्टिव हैं यानी हरक्यूल पायरेट है, उनका जो फिजिकल अपीयरेंस है ये बताया गया है, यानी एग शेप्ड हेड है उनकी और इमेंस मस्टैश यानी जो उनकी दाढ़ी है, मूछ है, वो बहुत ज़्यादा है, and pair of intelligent watchful eyes, और उनकी जो नज़रें हैं वो बहुत ज़्यादा तेज़ हैं, ठीक है। He proudly describes his job, और वो अपने काम को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं। कौन सा काम? कि वो एक डिटेक्टिव हैं। He is almost always considered snobbish, grandiose and strong by anyone who meets him for the first time. अब ये ज़्यादातर किस तरीके के इंसान माने जाते हैं, अगर कोई इनसे पहली बार मिलता है तो वो समझते हैं कि ये स्नॉबिश है और ग्रैंडियोस है। स्नॉबिश का मतलब जो इंसान अपने आप को सबसे ज़्यादा बेहतर समझता है दूसरों के हिसाब से, और ग्रैंडियोस का मतलब जिसका बहुत ज़्यादा दिखावटी वाला नेचर होता है, दिखावा करने का, उस तरीके से ये पहली बार इनका इम्प्रेशन पड़ता है लोगों का अगर वो उनसे मिलते हैं तो। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा रोजर एक्रॉयड, जिनका मर्डर हुआ है, ठीक है। ये जो पूरी novel है इनके मर्डर मिस्ट्री को ही सॉल्व करने में लगा हुआ है। तो यहाँ पे हम मिलते हैं Roger Ackroyd से। अब ये कौन है? Country gentleman distressed about the death of his paramour, यानी ये बहुत ज़्यादा रिच मैन है और इनका जो सोशल स्टैंडिंग है वो भी बहुत अच्छा है और वो परेशान है किस लिए? क्योंकि जो उनकी पैरामर थी, यानी उनकी जो लवर थी, प्रेमिका थी, उनकी डेथ हो चुकी है। Immensely successful businessman who ironically looks like a country squire. अब ये बहुत ज़्यादा वेल्दी हैं, इमेंसली सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, यानी बहुत रिच इंसान है और जो कि किस तरीके के लगते हैं, जैसे कि किसी गांव में कोई ज़मींदार हो तो वैसा इनका अपीयरेंस है। Charitable man who extends his patronage to the church and society. अब ये देखो चैरिटी में भी करते हैं, ठीक है, और ये क्या करते हैं, सहायता करते हैं किसकी, चर्च में भी, चर्च के लोगों की भी हेल्प करते हैं और उसके आसपास जो भी सोसाइटी है उनके आसपास उनकी हेल्प भी करते हैं ये। A widower with no children of his own, he has brought up his stepson as his own. अब देखो ये एक विडोअर है, यानी इनकी भी कोई वाइफ नहीं है और इनके खुद के भी कोई बच्चे नहीं हैं और इनका एक स्टेपसन है, यानी एक सौतेला बेटा है जिनको उन्होंने पाल पोस के बड़ा किया, ऐसे पाला मतलब जैसे कि वो उसका खुद का बच्चा हो। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा डॉक्टर जेम्स शेपर्ड। अब ये कौन है? नैरेटर ऑफ the novel. ये इस novel को नैरेट करते हैं, ठीक है, ये पूरा novel इनके थ्रू ही हम सुन रहे हैं। एंड the village doctor, और डॉक्टर हैं अपने गांव के, यानी किंग्स एबॉट के डॉक्टर हैं। Lives with his sister and is trusted by everyone. अब ये अपनी बहन के साथ रहते हैं और इन्होंने इतना ज़्यादा अच्छा बना रखा है सबके साथ रिलेशन कि सारे लोग इन पे विश्वास भी करते हैं। He accompanies Poirot during most of his investigation and inquiries. और ये जो है जेम्स शेपर्ड, ये हरक्यूल पायरेट की हेल्प करते हैं उनके इन्वेस्टिगेशन में, जो भी जांच पड़ताल करते हैं वो किसी भी मिस्ट्री को रिजॉल्व करने में, तो वहाँ पे डॉक्टर जेम्स शेपर्ड जो है ये उनकी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा कैरोलिन शेपर्ड, यानी ये कौन है? डॉक्टर जेम्स शेपर्ड की सिस्टर हैं, एल्डर सिस्टर यानी बड़ी बहन है। The biggest and most resourceful town gossip, यानी बहुत ज़्यादा बातूनी है, बातें बनाती है ये, ठीक है, इस मामले में बहुत तेज़ है। कौन? Caroline Shepherd. No secrets remain hidden from her keen ears and eyes for long. अब जो भी सीक्रेट्स हैं ये इससे कभी भी छुपे हुए नहीं रह सकते, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा उत्सुक होती है हर चीज़ों को जानने में, इसलिए इससे कोई भी सीक्रेट जो है वो ज़्यादा लंबे समय तक छुपा नहीं रहता।
Poirot uses her to get information for his investigation to solve the case. और जो हरक्यूल पायरेट है हमारे डिटेक्टिव, वो इसकी हेल्प भी लेते हैं अपने किसी भी केस को सॉल्व करने में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक तो गॉसिप है और ये सारे पॉइंट्स को हमेशा याद रखती है, क्योंकि इसके पास वो क्वालिटी है कि कोई भी चीज़ इससे छुपी नहीं रहती, सारे सीक्रेट्स को रिवील कर देती है, सब कुछ जानने की कोशिश करती है, क्योंकि इसका बिहेवियर इतना कीन है कि इसको क्यूरियोसिटी होती है हर चीज़ को जानने की। तो ये सीधी सी बात है कि ये हेल्प कर देती है उनकी। अगला कैरेक्टर है हमारा मिसेस सिसिल एक्रॉयड। अब ये कौन है? Mister Ackroyd's widowed sister in law. अब ये कौन है? जो मिस्टर रोजर एक्रॉयड है, ये इनके भाई की वाइफ है, लेकिन उनके जो भाई हैं वो नहीं है, इसलिए ये भी एक विडो है, ठीक है। और अगला कैरेक्टर है हमारा फ्लोरा एक्रॉयड। ये कौन है? Mister Ackroyd's niece and Mrs Cecil Ackroyd's daughter. अब ये कौन है? रोजर एक्रॉयड की नीस है, यानी उसके भाई की बेटी है। अगला है हमारा राल्फ पैटन। अब ये कौन है? मिस्टर एक्रॉयड स्टेपसन। अभी जो हमने पढ़ा था कि एक्रॉयड थे, जो रोजर एक्रॉयड थे, उनकी खुद की कोई भी औलाद नहीं थी, यानी उनके खुद के कोई बच्चे नहीं थे, लेकिन उनका एक स्टेपसन था, और वो स्टेपसन कौन था? ये Ralph Paton. He is good looking young man with an easy smile. अब इसका अपीयरेंस कैसा है कि दिखने में बहुत अच्छा है, यंग है और स्माइल करता रहता है। Very popular with the residents of King Abbot. अब यहाँ पे ये जिस गांव में रहता है वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। कहाँ रहता है? किंग्स एबॉट में। और ये एक्स्ट्रा वेगेंट है, यानी बहुत ज़्यादा खर्च करता है, खर्चीला है। And he secretly married to Ursula Bourne. और ये चुपचाप से शादी कर लेता है किससे? उर्सुला बोर्ने से। अब हम जानेंगे कि ये सारे कौन है, पर जब हम डिस्कस करेंगे इसकी समरी एनालिसिस वहाँ पे। और यहाँ पे हम सिर्फ थोड़ा-थोड़ा देख रहे हैं क्योंकि जो भी हमारे maincharacters थे हमने उन सब के बारे में जान लिया, जैसे कि, अ, रोजर एक्रॉयड, हरक्यूल पायरेट और डॉक्टर शेपर्ड और कैरोलिन शेपर्ड। तो ये सारे कैरेक्टर्स जिनके बारे में हमने अच्छे से जाना है, इनको अच्छे से इसलिए जाना है क्योंकि इनकी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है और यही दो चार कैरेक्टर हैं जो इस पूरे novel में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बाकी जो हम देख रहे हैं जिस तरीके से उसकी नीस है, जो रोजर एक्रॉयड है उनकी नीस है और उनकी सिस्टर इन लॉ है जो कि विडो है, अब इनका बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, इसलिए हम सिर्फ थोड़ा-थोड़ा जानेंगे। अब यहाँ पे जैसे हम देख रहे हैं उर्सुला बोर्ने, इसका भी बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी माइनर कैरेक्टर है हम सिर्फ उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा ही जानेंगे। अगला है हमारा उर्सुला बोर्ने। अब ये कौन है? Mister Ackroyd's parlour maid who quit recently. अब ये उनकी पार्लर मेड थी जिसने इनके मर्डर के तुरंत बाद ही ये घर छोड़ दिया, जो भी वो काम करती थी उसको रिसेंटली क्विट कर दिया। नेक्स्ट है हमारा मेजर हेक्टर ब्लंट। अब ये कौन है? Roger Ackroyd's friend and house guest. ये रोजर एक्रॉयड के फ्रेंड थे और हाउस गेस्ट थे।
नेक्स्ट है हमारा जॉफ्री रेमोंड। ये कौन है? मिस्टर एक्रॉयड सेक्रेटरी, मतलब ये एक्रॉयड के सेक्रेटरी थे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जॉन पार्कर, ये थे मिस्टर एक्रॉयड्स बटलर। अब बटलर का मतलब है यानी उनके घर में जो मैन सर्वेंट थे, चीफ मैन सर्वेंट वो थे ये, ठीक है। कौन? पार्कर। नेक्स्ट है हमारा एलिजाबेथ रसल। अब ये कौन थी? ये थी एक्रॉयड की हाउस कीपर, यानी उसी के घर में नौकरानी थी जो कि काम करती थी। अगला है हमारा चार्ल्स केंट। ये कौन थे? Miss Russell son and drug addicted. अब ये जो चार्ल्स केंट है वो मिस रसल जो थी उनका बेटा है और बहुत ज़्यादा ड्रग एडिक्टेड है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मिसेस फरार्स। अब इसके बारे में जानना थोड़ा ज़रूरी है क्योंकि ये जो पूरी novel है ये इसी के मर्डर से शुरू हुई है, ठीक है। ये जो मिस्ट्री मर्डर है ये इसी के डेथ के बाद शुरू हुई, ठीक है। तो अब हमें ये पता नहीं है कि इसने सुसाइड किया या फिर किसी ने इसका मर्डर किया। चलिए देखते हैं। A lady in the village who commit suicide at the beginning of the novel, कि जो किंग्स एबॉट है उस विलेज में एक लेडी है मिसेस फरार्स नाम करके, और उसने सुसाइड किया है बिल्कुल स्टार्टिंग में। कहानी की शुरुआत ही इससे हुई है कि एक लेडी थी मिसेस फरार्स जिसकी डेथ हो गई। अब सबको लग रहा है कि वो सुसाइड है, लेकिन अभी तक ये बात क्लियर नहीं हुई है कि ये सुसाइड है या मर्डर है। And she is widow of Ashley Ferrars who died a year ago. और ये किसकी विडो थी? एशले फरार्स की, जो कि एक साल पहले ही मर चुके हैं। Secretly engage to Ackroyd soon after her husband's death. और इसके हस्बैंड के डेथ के कुछ टाइम बाद ही इसका जो कनेक्शन uh, है वो एक्रॉयड के साथ ज़्यादा स्ट्रांग होने लगा। She tells him that she poisoned her husband because she could no longer stand his behaviour and she was falling for Ackroyd. अब ये एक्रॉयड को क्या बताती है कि इसने अपने हस्बैंड को जहर दे दिया क्योंकि जो उसका बिहेवियर था इसके लिए वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। और दूसरी तरफ अब इसके पास कुछ फीलिंग्स भी आ रही थी किसके लिए? एक्रॉयड के लिए, तो इसलिए इसने अपने हस्बैंड को जहर दे के मार दिया। Her attempt to find peace and love after poisoning her husband is thwarted by a guilty conscience and a ruthless blackmailer. अब इसका जो रीज़न था कि इसने अपने हस्बैंड को पॉइजन दे के मार दिया वो क्या था? ताकि ये खुशी से रह सके, शांति से रह सके, प्यार से रह सके। लेकिन उसकी ये सारी कोशिशें नाकाम हो गई। किस लिए? किसकी वजह से? एक रूथलेस ब्लैकमेलर की वजह से। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट कैरेक्टर है मिस्टर हैमोंड, जो कि एक्रॉयड के लॉयर हैं। उसके अलावा इंस्पेक्टर रैगलन, इंस्पेक्टर डेविस और भी बहुत सारे छोटे छोटे कैरेक्टर हैं जिनका इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो maincharacter जो हमें अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए इस पूरे novel को समझने के लिए, तो make sure that you are understanding these characters at least. कौन कौन से? तो पहला है हमारा हरक्यूल पायरेट, जो कि खुद ही एक डिटेक्टिव है, ठीक है। दूसरा है हमारा मिसेस फेरार्स, जिनकी इस novel के स्टार्टिंग में ही डेथ हो चुकी है और हमें नहीं पता कि वेदर it is suicide और अ मर्डर। नेक्स्ट है हमारा डॉक्टर शेपर्ड और इनकी सिस्टर यानी कैरोलिन शेपर्ड। नेक्स्ट है हमारा Roger Ackroyd, जिनके मर्डर मिस्ट्री हम इस पूरे novel में सॉल्व करेंगे।
अगला है राल्फ पैटन जो कि इनका स्टेपसन है, और फ्लोरा एक्रॉयड जो कि इनकी नीस है। और इसके अलावा भी हम बाकी डिस्कस करेंगे, लेकिन मेन यही है, तो अच्छे से इनको अच्छे से मतलब अच्छे से समझ लेना है, क्योंकि जब हम इस novel को समझेंगे तो हमारे सामने बहुत सारे कैरेक्टर्स आएंगे, तो फिर हमें वहाँ कन्फ्यूजन होगी, इसलिए हम पहले इनको अच्छे से समझ लेते हैं ताकि जब हम novel को पढ़ेंगे तो हमें कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। और अगर कहानी को अच्छे से जानना है तो फिर इसको समझना पड़ेगा, जो भी हमारे कैरेक्टर्स हैं उनको अच्छे से समझना पड़ेगा। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। हमने क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करी। पहला तो हमने AgathaChristie के बारे में जाना कि वो नॉवेलिस्ट हैं, किस तरह की नॉवेलिस्ट हैं। और दूसरा फिर हमने इंट्रोडक्शन टू दी novel देखा कि ये किस तरह का novel है, कब पब्लिश हुआ, किसके थ्रू फर्स्ट टाइम पब्लिश हुआ। और फिर हमने इसमें डिस्कस किए हमारे सारे maincharacters और छोटे-छोटे माइनर कैरेक्टर्स को भी डिस्कस किया। और अगली वीडियो में हम अच्छे से समरी और एनालिसिस और इसके थीम्स को डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। And now all you have to do is just let me know in the comment box if you like this video. Please give me a feedback and share this video with your friends as well so that they can get help from it. Until we meet in the next video, keep learning.